Hey guys, welcome back to the channel. Thanks for subscribing and thanks for your love and support. Guys, आज का जो Workout है हमारा वो biceps से बेस्ड होगा और उसमें मैं कुछ एक चीज़ें नई ऐड करने जा रहा हूँ जो कि मैं आपको एलेबोरेट करूँगा। हो सकता है आपको पता भी उनके बारे में, बट मैं फिर भी शेयर कर देता हूँ। फर्स्ट थिंग है आपका DROP SET और सेकंड है negatives. गाइस, इनकी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंस है हमारे किसी भी Workout में। DROP SET में हम बेसिकली क्या करते हैं, DROP SET आपका डिफरेंट होता है एक नॉर्मल रेगुलर सेट से। आप जैसे exercise कर रहे हैं, कोई भी biceps की exercise डंबल कर्ल कर रहे हैं आप, तो उसमें आपने एक फिफ्टीन के जी का डंबल लिया और सबने अपने ट्वेल्व रैप्स कंप्लीट किए। मान लीजिए जैसे ये डंबल है, ये समझ लीजिए हालांकि एक किलो का डंबल है, ये सोच लीजिए आपके पंद्रह किलो का डंबल है, तो आपने पंद्रह किलो के डंबल से बारह रैप्स कंप्लीट कर लिए डंबल कर्ल के। अब बारह रैप्स आपके कंप्लीट होने के बाद आपके मान लीजिए मसल फटीग हो गई है, यानी कि आपकी जो स्ट्रेंथ है वो ख़त्म हो गई पंद्रह किलो के वेट के लिए। तो आपने क्या किया, उसको ड्रॉप किया, वेट को ड्रॉप किया और आपने उसकी जगह एक दस किलो का डंबल उठा लिया। अब जैसे कि सोच लीजिए कि ये दस किलो का डंबल है, उसके बाद आपने उस दस किलो के डंबल से आठ रैप्स और निकाल लिए। एट रैप्स कंप्लीट होने के बाद अब क्या है, आपकी जो मसल है उसके लिए भी फटीग हो चुकी है, तो आपने एक पाँच किलो का डंबल उठा लिया। पाँच किलो के डंबल से आपने फिर से रिपीटेशन निकाले हैं आठ। इस तरीके से आपके बैक टू बैक तीन DROP SET हो गए हैं ये, और वो भी बिना किसी रेस्ट के। तो ये हमारा एक DROP SET कंप्लीट हुआ। तो drop set basically same muscles के आपके तीन से चार सेट होते हैं विदाउट एनी रेस्ट, उसको हम एक DROP SET कहते हैं। इसकी इंपॉर्टेंस क्या है, इसकी इंपॉर्टेंस ये है कि जैसे आप जैसे जैसे आप एडवांस होते रहते हैं, आपका लेवल अप होता रहता है, तो आपको इसकी ज़रूरत पड़ती है। नॉर्मली अगर आप एक ही सेट लगाते रहेंगे, चार सेट आपने लगा लिए exercise के और उसमें कोई भी DROP SET नहीं किया, नॉर्मल सेट करके चले गए, तो उसमें क्या है, आपका मसल को कुछ भी नया नहीं फील हुआ। तो आपको DROP SET आपका एक कंफर्ट जोन से बाहर आके आपने सेट लगाया, आपकी मसल का साइज़ और ज़्यादा एनलार्ज हो जाएगा। तो DROP SET में बेसिकली हम पूरी exercise यानी कि सभी सेट को DROP SET नहीं कर सकते। ऐसा नहीं है कि पहला सेट भी DROP SET, सेकंड सेट भी DROP SET, थर्ड सेट भी DROP SET, नहीं, ऐसे नहीं, बहुत ज़्यादा हो जाएगा। तो आपको क्या करना है, हर exercise का जो लास्ट सेट है उसको DROP SET लगाना है। जैसे कि मैं चार सेट लगाता हूँ हर Workout के, तो जो मेरा फोर्थ सेट रहेगा उसको मैं DROP SET लगाऊंगा। यानी कि फर्स्ट आपका normal set, regular set, second regular set, third regular set and fourth one is drop set. तो इस तरीके से आपको परफॉर्म करना है। ये तो हुआ DROP SET. इसके बाद आते हैं नेगेटिव पे। तो सेकंड थिंग जो हमारी है वो negatives. बेसिकली हम किसी भी exercise को जब परफॉर्म करते हैं तो हम स्क्वीज और स्ट्रेच का यूज़ करते हैं। हम डबल करके बात करते हैं। मान लीजिए हम इस वेट को उठाते हैं जैसे हमने एक वेट को उठा के और स्क्वीज़ किया muscles को, और फिर हमें छोड़ा उसे वापस धीरे धीरे, इसको हमने स्ट्रेच किया, वेट को उठाया और छोड़ दिया, उठाया और छोड़ दिया। इसमें क्या हो रहा है, इसमें सिर्फ आपका जो वेट है वो muscles में सिर्फ स्क्वीज़ के टाइम पे एक्ट कर रहा है, मतलब इस टाइम पे परफॉर्म कर रहा है। लेकिन इस टाइम पे आप इसको लूज छोड़ देते तो उस टाइम पे वो वेट नहीं लग रहा है। तो आपको क्या करना है, नेगेटिव में भी, यानी कि जो आपका नेगेटिव है उसमें भी धीरे धीरे वेट को छोड़ना है, कंट्रोल्ड वे में, इस तरीके से squeeze and stretch, squeeze stretch. तो इसमें क्या होगा कि आप खुद वेट को छोड़ते टाइम भी पंप को फील करेंगे, स्ट्रेचिंग पोजीशन में भी muscles में पंप फील करेंगे। और ये वाला जो पंप है आपका चौबीस से अड़तालीस घंटे तक आपके muscles पे रहेगा। आप खुद डिफरेंस चेक कर सकते हैं। तो दोस्तों ये था थोड़ा सा इंट्रो आज का। अब चलते हैं gym में।
Stranded in the open, dried out tears of sorrow, lacking all emotion, staring down the barrel, waiting for the final gates to open to a new tomorrow, moving with the motion, following the light that sets me
We lose ourselves in the spirit of things. We lose our sight when we put our trust in things of this material world, of things that fade away. Yet we keep coming back, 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 keep coming back. One life full of things we know.
We lose ourselves in the spirit of things. We lose our sight when we put our trust in things of this material world, of things that fade away. Yet we keep coming back, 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 keep coming back. One last taste of things we know.